हेलो दोस्तों आज मैं फिर से यूनिक स्टाइल की रहत भी लिकर आई हूँ इसके आगे समोसा ढोकला सभी फेल हैं ढोकला तो आपने कई बर बनाया होगा गरांटी है आपने इस तरह का कभी नहीं बनाया होंगे एकदम सिंपल इस ढोकले बनाने के लिए ना तो मैं इनो चा सबसे पहले यहां पर एक कप बेसन लेंगे नमक स्वाद अनुसार डालेंगे चोथाई टीस्पून हल्दी पॉडर लिया है थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका गोलतियार करेंगे ना तो इसमें हम सोडर डालेंगे ना इनो डालेंगे यहां हमने टोटल सबक कप पानी डाला है और इसे अच्छे से फैट लेंगे अब यहाँ पर मैं एक चमज तेल डाल लई हूँ जिससे की बेसर हमारा अच्छे से सॉफ्ट हो जाए क्योंकि इसमें हमने इनो सोडो कुछ भी नहीं डाला है अच्छे से फैट कर इसको हम साइड में रख देंगे तो ऐसे में गि करना चाहिए तो गोल का ध्यान रख सकते हैं थोड़ा पतला भी कर सकते हैं अब यहाँ पे हमने पांच मीडियम साइज के आलू लिये थे यह उबलेवे थे आदो छोटा चमज जीर पॉड़र लिया है आदो छोटा चमज यहाँ पे कश्मीरी लाण मिर्च पॉड़र लिय यहाँ पे धन्या पॉड़र लिया है एक चमज यहाँ पे मैंने चाट मसाला लिया है एक चमज मैने हरी मिर्च लिये और अद्रक का पेष्ट भी है और नमक हम स्वाद अनुसा डालेंगे और यहाँ पे थोड़ा सा हरदन्या भी अच्छे से हम आलू और सभी चीजों को मै आपका मन है अब कैसे भी बना सकते हैं, ब्रैड लेकर हमेने किनारों से काट लेंगे, तो यहां हम सभी ब्रैडों को काट लेते हैं, यहां हमने सभी ब्रैड को काट लिया है, अब बेलन की साइथा से ब्रैड को बेल लेंगे, अच्छी तरह से, यहां पर हमने सभी को बेल ल प्allた करेंगे। यहां पर हमने जो अलू का मसाला बना के रखा था उसे हमें एक पत्र ऐसे फिंगर की तरह रोल बना ये और इस तरह से ब्रैड के किनारे पर रखेंगे। और थोड़ा सीधे हलके हलके हाथों से इने roll करते जाएंगे और प्रीचमे करके साइड में करके दबा देंगे तो इस तरह से हमने roll त्यार कर लिया है आप देख रहे होंगे इस तरह से हम यहाँ पर इनको ready कर लेंगे अब पर हमने एक छनी लिये, छनी को हम ते लगा के ग्रीज करके रख लेंगे इधर हमने कड़ाई में पानी गरम करने के लिए रख दिया है अब यहाँ पर हमने बेसन वाला गोल लिया है इस रोल को इसमें डिप करेंगे और धीरे धीरे कांटे से उटा कर एश्ट्रा जितना भी बेसन है उसे निकाल देंगे और छनी पर रखते जाएंगे इसी तरह से हम दुबारा से रोल उठाएंगे और एश्ट्रा बेसन निकल जाएगा छनी में रखते जाएंगे तो इस तरह से जितना रोल आ सके उतने आप रख दीजेगा फिर इने ढगकर सरी 5-6 मिनिट पकाना है, बहुती जल्दी है श्टीम हो जाते हैं, तो यहां हमने इसको ढग दिया है, तो यहां हम देख लेते हैं, 6 मिनिट हो चुके हैं, बहुती बढ़ी हमारे ढोकले त्यार होए हैं, अब मैं इसको चैक कर लेती हूँ, यहां मैंने एक दूद्ध पिक लिए, इसको हम डाल देते हैं, तो आप देख रहे होंगे, बिल्कुल किली निकली है, बिल्कुल भी चपक नहीं रही है, इस तरह से हम सभी ढोकलों को त्यार कर लेंगे, अब यहाँ पर हम गयस को बंद कर देते हैं, और इन ढोकलों को अच्छी तरह से ब्लकुल जाएंगे, इस तरह से मैं सारी ढोकले को निकाल लूगे, अब यहाँ पर हमने ब्रेट ढोकला बनाया है, इस तरह से गोल-गोल पीस में काट लेंगे, तो यहाँ पर हमने सभी पीसों को काट लिया है, यहाँ पर सारी ढोकला रोल बनके त्यार हो चुके हैं, आप सरसो के दानी भी डाल सकते हैं, कुछ करी पते लिएं, हरी मिर्ची लिएं, सभी डोकलो को इसमें डालके हम फ्राई कर लेंगे, जितना आपके आसके उतने फ्राई कर लीजेगा, उपर से थोड़ा हरा धन्या डालेंगे, और इस तरह से अलटे पलटे थोड़ा सा सेख तो आप देख सकते हैं, बहुत ही यूनिक स्टाईल में डोकला बनके त्यार हो चुके हैं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने हैं, अब गैस को बंद कर देते हैं, और एक प्लीट में सर्प कर लेते हैं, देखा दोस्तों बहुत ही यूनिक स्टाईल की रेस्पी है ना, बहुत ही ज्यादा टेश्टी बनते हैं और आप लोगों को जोरू पसंद आएगा जितना देखने में सुन्द लग रहा उतना ही खाने में बहुत ज्यादा टेश्टी हैं एक बार खाएंगे तो उठाते उठाते आपके हाथ ही नहीं रुकेंगे वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करना ना भूलिएगा अगली वीडियो में फिर मिलते हैं बाई बाई